Maths plus science, यानी मैथ्स के जितने भी बच्चे हैं जो पढ़ रहे हैं उनका एक सोल्यूशन ट्वेंटी क्वेश्चन का science and twenty question maths, ये एक सीरीज चलेगी, ठीक है। इसमें मैंने आपको ये बताना है कि प्रीवियस ईयर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। ओके, अब ध्यान से देखिए इस क्वेश्चन को कि कितने लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया और कितने लोगों को क्वेश्चन ये समझ में नहीं आया। ओके, अब ध्यान से देखो आप, ये कुछ और नहीं लिखा हुआ है। इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे? 289 प्लस रूट के अंदर x है अपॉन में 5 है। ओके, 289 ये किसका स्क्वायर होता है तो हमें पता है 17, यानी कि रूट के अंदर से एक 17 बाहर आ जाएगा। अच्छा, बेसिकली लिखा क्या, पूरा लिखता हूँ, ये 17 इंटू सेवनटीन लिखा है, ये रूट में x लिखा है। अच्छा देखो, मैं बताता हूँ, अभी आप लोगों को इसमें से कोई भी ऑप्शन नज़र नहीं आएगा। मैं ये क्वेश्चन गलत है, मैं इसको इसी रूप में सॉल्व कर रहा हूँ, लेकिन इसमें क्या करेक्ट होगा वो भी बता दूंगा। ये देखो 17 हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा अंडर रूट में x और यहाँ हो जाएगा वन अपॉन में फाइव। ओके, अब जैसे ही ये दिमाग में आया तो कहोगे सर ये तो किसी में कोई मैच नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आप ये देखोगे, ऐसे करोगे, इसको इधर ले जाओगे माइनस में आ जाएगा। सबसे बड़ी बात माइनस में कोई आंसर है नहीं तो ये तो नहीं होगा। जानते हो गलती क्या है इस क्वेश्चन में? यहाँ पे प्लस के जगह पे हमको लिखना है डिवीज़न। जैसे ही आप डिवीज़न लिखोगे आपका आंसर हो गया। ये रही हिंट, अब आप इसे ट्राई करना। आओ दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। दूसरे क्वेश्चन पे भी सेम, ये क्वेश्चन भी गलत है। मैं बता देता हूँ कैसे गलत है। आप इसे सॉल्व करोगे ना तो आपका आंसर आएगा सिक्सटीन अपॉन में फाइव। ओके, सबके आंसर यही आने वाले हैं, लेकिन एक्चुअली में यहाँ गलती क्या है मैं वो बताता हूँ आपको, ध्यान से देखना। मैं पहले से ही रेस कर दूँ। देखो क्या गलत है क्या सही है उसके बारे में जानने के लिए इसे देखते हैं कि थ्री प्लस वन बाई में टू अपॉन में two is to one by में टू। अब जैसे मैं ये बोल रहा हूँ आपको लग रहा है सही है, लेकिन जानते हो इसमें क्वेश्चन में क्या गलती है? यहाँ फोर था, क्या था? फोर। तो इसे भी आप करेक्ट करके कर लेना, आपका आंसर आ जाएगा ये पहला वाला। ओके, आगे बढ़ता हूँ। अब ध्यान से देखो, तीसरा नंबर क्वेश्चन बहुत बढ़िया है। ये हमें एक इक्वेशन का याद दिलाता है, एक फॉर्मूले का याद दिलाता है। कहोगे सर किसका? इसका। किसको किसको याद है? हाथ उठाओ।
X square plus one by में एक्स स्क्वायर प्लस टू, ये हो गया। एक्स प्लस वन बाई में एक्स यानी टू रूट टू, ओके, इसका whole square plus x square plus one by में एक्स स्क्वायर प्लस टू। देखो मैं इतना लिख रहा हूँ बताने के लिए, यहाँ क्या होगा ये भी लिख लो, two into x into one by x, ये मल्टीप्लाई, ये वाला सिंबल है ये एक्स, तो ये इस एक्स से इस एक्स से कट गया, यहाँ केवल टू, इसीलिए मैंने टू लिखा था। यहाँ ध्यान से देखने वाली बात है कि इसमें हम क्या लिख सकते, यहाँ ध्यान से देखने वाली बात है कि मैं इसमें क्या लिख सकता हूँ। आइए देखते हैं क्या लिख सकता हूँ। गौर से देखो आप, ये फॉर्मूला लिखते ही आपके दिमाग में क्लिक हुआ तो इसी लिखोगे टू का स्क्वायर और रूट टू का मतलब होता है कि उसमें से केवल एक नंबर बाहर आ जाएगा। X square plus one by में एक्स स्क्वायर प्लस टू ये लिखा हुआ है। फोर टू जा एट, एट में से टू गया तो सिक्स, मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ। इसकी वैल्यू हमें मिल गई जी, मिल गई। अब इसमें बोथ साइड में स्क्वायर करने वाला हूँ तो ये हो जाएगा थर्टी सिक्स, ये हो जाएगा एक्स के पावर फोर प्लस वन बाई में एक्स के पावर फोर प्लस फोर नहीं टू, क्यों? क्योंकि ये वापस से यही फॉर्मूला बन गया। देखो ये वापस से यही फॉर्मूला बन गया है, मैंने फॉर्मूला नहीं लिखा, डायरेक्ट लिखा है। अब इसे सॉल्व करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। क्या मिलेगा आपका आंसर है डायरेक्ट थर्टी फोर, किसकी, एक्स के पावर फोर प्लस वन बाई में एक्स के पावर फोर की वैल्यू थर्टी फोर है। आंसर मिला आपको ये वाला। आओ आगे बढ़ते हैं, अब बस देखते जाओ कैसे करना है। ये क्वेश्चन महा इजी होता है। एटीन अपॉन में x is equal to x upon में एट, कुछ नहीं करना है, एक्स स्क्वायर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आपने पढ़ा होगा, बस वही करना है। एटीन इंटू एट, ओके, हमसे x की वैल्यू पूछ रहा है। अब यहाँ देखने वाली बात है कि नाइन इंटू टू और फोर इंटू टू, ये मैंने इसे तोड़ दिया है और हमें पता है कि जब ये एक्स स्क्वायर है और इसके एक्स निकालना हो तो मुझे रूट में डालना पड़ेगा। रूट में जाते ही हमारे दिमाग में एक बात आती है, क्या आती है कि भाई जो दो संख्या है या दो नंबर सेम है तो उनमें से मैं एक बाहर निकाल लेता हूँ। ओके, आइए बाहर निकालता हूँ। थ्री इंटू टू इंटू टू, अब इसे मल्टीप्लाई कर लो। थ्री कहाँ से आया, यहाँ से आया। टू इन दोनों में से एक टू है और फोर का तो हमें पता है टू है, तो थ्री टू जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व। आंसर कितना है ट्वेल्व, फोर्थ वाला ऑप्शन करेक्ट। ओके, आओ आगे बढ़ते हैं। मैं बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ रहा इसके चक्कर में, आपको केवल एक हिंट देता जा रहा हूँ। अब इसी क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, किसी को कोई अंदाजा? देखो ये क्वेश्चन की जल्दी सॉल्व होगा, कभी ज़िंदगी में ऐसे सॉल्व नहीं होगा। फाइव एक्स प्लस थ्री आपने इसे लिख लिया, plus twenty five three x minus fifty four, ये रहा आपका। अब कितने ही लोग इसे सॉल्व कर पाओगे, बहुत मुश्किल है सॉल्व कर पाना। ओके, तो इसे सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि क्वेश्चन गलत है। आइए देखिए सही क्या होगा। X plus three is equal to, अब ये ट्वेंटी फाइव है ना, इसको यहाँ लिखो, यहाँ जहाँ प्लस लगा था, प्लस का साइन था, मैंने उसे चेंज कर दिया इक्वल में। अब हमारा क्वेश्चन सही, मैं डायरेक्ट दिखा रहा हूँ। एक्स प्लस थ्री फाइव के पावर है, यानी जब मैं इसे फाइव के पावर चेंज करूंगा तो ये ऊपर में टू हो जाएगा, नीचे थ्री, ये बगल में लिख दिया मैंने। अभी क्या है, x plus three is equal to three two जा सिक्स एक्स मल्टीप्लाई हो रहा है और वन जीरो एट। ओके, इधर गया है इधर। अब ये हमें पता है एट वन जीरो एट में थ्री ऐड करेंगे तो कितना आएगा, वन वन वन। तो इस साइड हो गया वन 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 और इस साइड हो गया फाइव एक्स। क्लियर हुआ? बताओ बताओ। ओके, तो आंसर आप देख लो। यानी कि अगर आपको लगता है कि आपने सही प्रोसेस से क्वेश्चन सॉल्व किए, आंसर नहीं मैच कर रहे हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं है। ओके, इस तरह के मिस प्रिंट वाले क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ओके, पांचवा नंबर देख रहे हो, अब तक तीन क्वेश्चन गलत हो गया। आइए छठे नंबर पे चलते हैं। कह रहा है selling price of twelve article is equal to cost price of fifteen article. Okay, cost price selling price ऐसा कुछ दिया है। मैं क्या कह रहा हूँ, selling price of twelve article, twelve article के सेलिंग प्राइस किसके बराबर है, फिफ्टीन आर्टिकल के कॉस्ट प्राइस के बराबर है। क्लियर? तो गेन परसेंट यानी प्रॉफिट पूछ रहा है, तो आइए इसमें एक रेशियो निकालते हैं। एस पी अपॉन में सी पी, मुझे क्या मिला, फिफ्टीन अपॉन में ट्वेल्व। ओके, यानी मैंने किसी सामान को बारह रुपये में खरीद करके पंद्रह रुपये में बेचे तो मुझे लाभ कितने का हुआ, तो थ्री अपॉन में ट्वेल्व। फॉर परसेंटेज वाला फॉर्मूला पता ही होगा आप लोगों को, नहीं पता तो मैं बताता हूँ। देखो पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दो फिर बताता हूँ। थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, फोर से काटेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो answer will be twenty five percent, यानी आंसर हमारा थ्री है। ये तो आंसर हो गया। अब मैं आपको फॉर्मूला लिख के दिखा रहा हूँ जिसमें मैंने एक क्वेश्चन ट्राई करा है।
ओके, आइए देखते हैं। देखो अगर प्रॉफिट परसेंटेज का फॉर्मूला पूछता है हमसे तो कुछ नहीं करना है, सबसे पहले जितने की प्रॉफिट हुई उसे लिखो, अपॉन में कॉस्ट प्राइस लिखो, इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, हो गया। किसकी है? प्रॉफिट परसेंटेज की। सेम कहानी लॉस के साथ होती है, लॉस है तो यहाँ लॉस लिखो आप, अपॉन में कितने रुपए का लॉस ऊपर लिखोगे और उसकी कॉस्ट प्राइस नीचे लिखोगे और मल्टीप्लाई कर दोगे हंड्रेड से। उम्मीद करता हूँ ये समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोल रहा है? Age of Rajan is three time of Ashok age. Okay, मैंने राजन की एज बोल रहा है थ्री टाइम है अशोक के एज की। If after twelve year Rajan age will be double of the age of Ashok, कह रहा है ट्वेल्व ईयर लेटर। अच्छा एक बात बताइए, अगर आप अभी दस साल के हो और आपके बड़े भैया बारह साल के हैं तो पाँच साल बाद आपके बड़े भैया कितने साल के होंगे? तो सबका जवाब होगा सेवनटीन ईयर। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि आप कितने साल के होगे? आप दस साल के रहोगे ना? नहीं भाई, आप भी बढ़ोगे, आप पंद्रह साल के हो जाओगे। यानी कि जो एज डिफरेंस आज है वो दस साल बाद भी सेम रहेगा। ओके, इफ आफ्टर ट्वेल्व ईयर, यानी ट्वेल्व ईयर दोनों बारह बारह साल बड़े रहे होंगे यार। अब बीच में क्या आता है मुझे नहीं पता, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए मुझे पता है कि दोनों बारह साल बड़े हैं। बोल रहा है राजन का एज डबल होगा, यानी ये डबल एज का है। Okay, R plus twelve two A plus twenty four. Okay, अब यहाँ देखेंगे R minus two A is equal to twelve. आपको ऊपर से कोई रिलेशन मिला है? हाँ मिला है, R equal to three A, three A minus two A is equal to twelve. देखो मैं बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ, यानी ए इज इक्वल टू आपका आ गया ट्वेल्व। पूछा क्या है? The present age of Rajan. अगर ए ट्वेल्व है यानी अशोक ट्वेल्व है तो राजन कितना होगा? थ्री इंटू ट्वेल्व। कितना? थ्री इंटू ट्वेल्व। आंसर कितना आया? थर्टी सिक्स। दिखा है क्या? ऑप्शन नंबर थ्री थ्री है। देखा पेपर कितना इजी है, आपको थोड़ा सा जानकारी आप अच्छे से कर लोगे। द लेंथ ऑफ सिलेंडर, अच्छा ये मैं क्वेश्चन आप लोगों को दे रहा हूँ, जानते हो क्यों? क्योंकि इसमें बहुत अच्छी एक कॉन्सेप्ट छुपा रखा है। आप लोग ट्राई करना, आप लोग अभी पढ़ रहे हो नाइन्थ में तो इसे पक्का ट्राई करो और मुझे कमेंट में बताना। करने को तो मैं कर दूं, लेकिन अभी आप बताओगे मुझे। ये क्वेश्चन देखो अच्छा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इजी भी है और अच्छा भी है, मतलब एग्जाम में आने लायक है। इतना बड़ा पावर देख के तो डर गए। देखो इस तरह के पावर देख लिए तो सबसे पहले अंदर से जाओ। ओके, माइनस वन बाई में टू का स्क्वायर करोगे तो वन बाई में फोर आ गया, ये खत्म, मतलब ये पूरा मैंने सॉल्व कर दिया अभी। अब इसके ऊपर है माइनस टू, इसके ऊपर है माइनस वन। अब इसे सॉल्व करेंगे, देखो जैसे ही पावर में माइनस देखा करो आप, उसे तुरंत क्या कर दिया करो, उलट दिया करो। उलटोगे तो स्क्वायर हो जाएगा और ऊपर अभी क्या है, माइनस वन है, तो फोर का स्क्वायर कितना होगा, सिक्सटीन। हाँ फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है और यहाँ माइनस वन है, तो जैसे ही माइनस वन को आप सॉल्व करोगे तो आएगा वन बाई में सिक्सटीन, माइनस में सिक्सटीन नहीं, वन बाई में sixteen. Answer first, correct, clear. उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा। बहुत इजी वे में जा रहा है, अभी कुछ मैंने नया नहीं किया है। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। One point zero sorry zero point nine upon में ज़ीरो, सॉरी यार क्या लिख रहा हूँ, एक सेकेंड, ये हो गया आपका वन पॉइंट सिक्स। ओके, जब मैं इसे लिखूंगा तो नाइन अपॉन में टेन, ये रूट पूरा है, ओके, ये पूरे रूट के अंदर है, इंटू इसको मैंने लिखा तो सिक्सटीन अपॉन में टेन, क्लियर। चूंकि मुझे पता है कि नाइन का रूट में वैल्यू आता है थ्री और नीचे का भी रूट टेन चल ही रहा है, और सिक्सटीन का आता है फोर और नीचे का भी रूट में टेन चल ही रहा है। ओके, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व और नीचे का रूट टेन, रूट टेन कितना टेन, आंसर कितना आएगा वन पॉइंट टू है क्या कहीं, आंसर थ्री। क्लियर है। ये आपका स्क्वायर रूट से रिलेटेड का क्वेश्चन है, देखो कितने इजी तरीके से हो गया। आओ इलेवन नंबर क्वेश्चन, ये भी बहुत इजी है। देखो मैं एक Short Tricks बताता हूँ। जैसे इस क्वेश्चन में दे रखा है कि x प्लस वन इसका एक डिवाइडिंग है, डिवाइडिंग करने पे x प्लस वन आ रहा है, रिमाइंडर क्या मिलेगा, कुछ मत करो आप। ये जो बोल रहा है ना डिवाइडिंग, डिवाइड करने पे रिमाइंडर कितना मिलेगा, तो मैं जान गया हूँ, मतलब हमें पता है कि अगर ये इस दिए हुए फंक्शन यानी कि एक्स क्यूब प्लस वन को डिवाइड करेगा तो जाहिर सी बात है कि पूरा का पूरा उसमें कि पूरा का पूरा उसमें क्या करेगा, उसे डिवाइड करेगा, यानी कि उसका पूरा का पूरा कोफिशिएंट क्या आना चाहिए, डिवाइडेबल होना चाहिए। हम कुछ नहीं करेंगे, जो बोल रहा है ना कि इससे डिवाइड करें, मान लेंगे कि ये इक्वेशन इक्वल होगा ज़ीरो के और x की जो वैल्यू आएगी वो इस वाले इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगी, तो x जहाँ जहाँ होगा वहाँ वहाँ माइनस वन पुट करेंगे। माइनस वन का होल क्यूब प्लस वन, मतलब मेन फंक्शन में ये जो हमारा वो लिखा हुआ है ना एक्स क्यूब प्लस वन, ये हमारा मेन फंक्शन है। माइनस वन का क्यूब माइनस वन का cube minus one plus one कितना होता है जीरो, आंसर आ गया फर्स्ट। क्लियर। देखो बहुत इजी इजी जा रहा है। बैकग्राउंड नॉइज को थोड़ा सा अवॉइड करना, ओह सॉरी एक ही पेज दो बार आ गया, कोई नहीं, आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन आपने पढ़ा होगा कौन सा, कंपाउंड इंटरेस्ट यानी C I and simple interest यानी एस आई। ये बहुत इजी और अच्छा चैप्टर है। ध्यान से देखो इसने क्या बोला है, बोल रखा है कि पंद्रह हजार रुपये का दो साल के लिए अगर हम कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट में डिफरेंस करते हैं तो 96 मिलता है। कर लेते हैं यार, 96 मिल रहा है कब, जब हम उसका C I minus S I कर रहे हैं।
ओके, आओ देखते हैं। पंद्रह हजार रुपये हैं जी, वन प्लस आर पता है क्या, आर नहीं पता, अपॉन में हंड्रेड पावर टू ये हो गया, माइनस में पंद्रह हजार रुपये हैं जी है, यहाँ क्या होगा, यहाँ तो ब्रैकेट नहीं लगता, सॉरी ब्रैकेट नहीं लगता, यहाँ माइनस है ये, into R into P, P मतलब T T T T two upon में हंड्रेड। ओके, इजी है, क्वेश्चन कर पाओगे, ट्राई करोगे आप लोग, ट्राई करना, ये हिंट है। ओके, जो क्वेश्चन नहीं समझ में आया बेझिझक पूछ सकते हो आप। बोल रहा है length of diagonal of rhombus are sixteen and twenty, ये तो बहुत ईजी है, मैं इसका चित्र बना दे रहा हूँ, मतलब इमेज कर दे रहा हूँ, आप इसे एक बार ट्राई करना। ओके, रफली बनाता हूँ यार। ओके, देखो ये यहाँ और ये यहाँ, सॉरी देखो ऐसे रोम्बस बोल रखा है, रोम्बस के क्या होते हैं, ऑल साइड्स इक्वल होते हैं, प्रॉपर्टी पता है आप सभी को। अगर ऑल साइड्स इक्वल होंगे तो ये वाला लेंथ इस वाले लेंथ के बराबर होना चाहिए। बोलो बोलो, नहीं पता ना, <laughs> देखना इसको आप, ये भी homework. Okay, if the surface area of a cube is इतना देन वॉल्यूम, ये तो बहुत सिंपल है, सिक्स इंटू ए स्क्वायर करना है और सेवन थ्री फोर, चूंकि ए सरफेस एरिया का फॉर्मूला यही होता है, सिक्स वन जा सिक्स यहाँ कटेगा, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ओके टू कटा फाइव बचा, सिक्स एट जा कितना होता है पता है, और सिक्स नाइन जा, कट पिट क्या है ए स्क्वायर टू एट नाइन, तो ए की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, मिला सेवनटीन। वॉल्यूम निकालना है पक्का, बोलो बोलो जी, सेवनटीन का क्यूब कर लो आप लोग, seventeen into seventeen into seventeen, यानी टू एट्टी नाइन इंटू सेवनटीन जैसे ही आप करोगे तो क्या मिलेगा पता है ये। आगे बढ़े, आइए आगे बढ़ते हैं। Area of square can be inscribe, अच्छा अच्छा अच्छा, आइए भाई इस क्वेश्चन की मंशा पूरी करते हैं। क्या बोल रहा है, एरिया इंस्क्राइब इन सर्कल। अच्छा लो भाई लो भाई लो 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 लो, ये हो गया। अ, क्या बोल रहा है, area of square that can be inscribe. अब मुझे एक स्क्वायर भी ले लेना है जो कि इसके अंदर बिलोंग कर रहा हो।
अब देख लो, सपोज करो ये स्क्वायर है, अगर दिख रहा होगा ढंग से, मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए स्क्वायर है। तो उसने बोला क्या है क्वेश्चन, क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन बोला है इसने the area of square that can be inscribe. अब यहाँ पे कहीं सेंटर होगा इसका, सबको पता है, और ये ऐसे टच करते हुए देखो जहाँ इसने छोड़ रखा है ना, ये टच करते हुए, तो ये भी मेरा आर है और इस पॉइंट पे भी मुझे आर मिल रहा है, इस पॉइंट पे मुझे आर मिल रहा है, इस पॉइंट पे भी मुझे आर मिल रहा है। अगर ये आर है, ये आर है, ये आर है, ये आर, यानी इसका डायगोनल लेंथ तो टू आर हो गया। तो अगर मुझे पता है कि स्क्वायर का डायगोनल क्या होता है, under root two into A, और यहाँ दिख रहा है कि टू आर है, ओके, तो जब हम ए निकालेंगे तो रूट टू इंटू आर हो जाएगा। अब मुझे पता है एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर करेंगे तो टू इंटू आर स्क्वायर होगा, answer will be second. Clear? देखो कोई प्रॉब्लम होगी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। X equal to A Y दिया हुआ है, जी बिल्कुल दिया हुआ है। Y equal to B X दिया हुआ है, जी बिल्कुल दिया हुआ है। हमें निकालना क्या है, वन अपॉन में ए प्लस वन और वन अपॉन में बी प्लस वन, यही दिया है, जी बिल्कुल दिया है। कुछ नहीं करना है, जी बिल्कुल कुछ नहीं करना है। अच्छा कैसे करेंगे तब, यहाँ से मैं अगर मैं x नहीं a की वैल्यू निकालूं तो मुझे पता चल गया कि x बाई वाई आएगा, b की वैल्यू निकालूं तो y बाई एक्स मिल रहा है, जी बिल्कुल। मैं यही वैल्यू यहाँ पुट करने वाला हूँ। देखो x की वैल्यू की जगह a की जगह x बाई वाई लिख सकते हैं, x by y plus one, यहाँ पे y बाई में x प्लस वन, ओके। अच्छा आगे बढ़ते हैं, तो ये y वाला यहाँ एलसीएम लेकर के ऊपर जाने वाला है, तो ये हो जाएगा x बाई वाई, यहाँ x ऊपर जाने वाला है, ये हो गया x by y। Overall solve जब हम करेंगे तो हमें मिलेगा, क्या मिलेगा, x प्लस वाई ऊपर में और x प्लस वाई नीचे में, कट के आ गया वन। आंसर विल बी, ओहो देखो क्या है, आंसर वन होना है भाई, माइनस तो होगा नहीं, ये भी गलत है, आंसर वन आएगा। क्लियर? आप एक बार चेक कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, eighteen number, area in if the area of isosceles right angle triangle is इतना, द लेंथ ऑफ हाइपो। अच्छा देखो एरिया ऑफ आइसोसेलेस, आइसोसेलेस पता क्या है, राइट एंगल है तो ये राइट एंगल बना होगा, यानी यहाँ 90 डिग्री एक बनेगी, और आइसोसेलेस यानी ये लेंथ ये लेंथ दोनों बराबर होगा, जी बिल्कुल। इसका मुझे एरिया पता है कितना, 16 सेंटीमीटर का स्क्वायर है, one by two base into height, base कितना है एक्स, हाइट कितना है एक्स, ओके, ये कितना है 16, यही दे रखा है ना, कुछ नहीं, तो हो जाएगा 32। एक्स स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो गई 32। और कहीं ना कहीं ये हमारा किसकी वैल्यू आती है पता है, बोलो बोलो, रूट में आएगा ये वैल्यू, कुछ तो गड़बड़ कर दिया है इसने। Right angle triangle is isosceles triangle, okay. अच्छा देखना आप लोग कहाँ मिस्टेक हो रही है, आप इसे चेक करना, इसी बहाने आप लोग का भी हो जाएगा। बोल रहा है area of isosceles triangle is इतना, बेस इंटू वाइज एक्स स्क्वायर, ठीक है, आप इसे चेक करोगे। ओके, आगे बढ़ता हूँ। अच्छा ये देखो ट्रिक है, दो अलग अलग नंबर के बीच में कौन सा नंबर आता है, तो इसका हम लोग अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में एपी निकालते हैं, मीन जिसको बोलते हैं, वही काम करना है। सिक्स बाई में सेवन प्लस सेवन बाई में एट अपॉन में टू कर लो, तो करोगे तो एट सिक्स ज़ा कितना होता है फोर्टी एट, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन अपॉन में फिफ्टी सिक्स बाई में टू। जब ऊपर से नीचे तक पूरा सॉल्व करोगे तो आपको आंसर कुछ मिलेगा सेवन नाइन अपॉन में फिफ्टी सिक्स इंटू टू। तो जब इसे पूरा सॉल्व करोगे आप ना, नाइन्टी सेवन अपॉन में वन वन टू, यही आंसर मिलेगा आपको। आइए आगे बढ़ते हैं। Sum of two number is three and the sum of their square is twelve. अरे बहुत easy, sum of two number is three and square of their sum यानी x square plus y square is equal to कितना ट्वेल्व। अब किसके किसके दिमाग में ये फॉर्मूला चमका, जिसको चमका उसका हो गया, जिसको नहीं चमका नहीं हुआ। X square plus y square plus two x y, किसको किसको चमका, चमक गया। एक्स प्लस वाई का थ्री दिया है तो थ्री का square nine, x square plus y square की वैल्यू टू दिया है तो twelve plus two x y, यही ना, हाँ। नाइन में से ट्वेल्व जाएगा तो माइनस थ्री अपॉन में ट्वेल्व, यानी एक्स वाई की वैल्यू क्या आ गई, तीसरा वैल्यू। ओके, लास्ट पेज है, ये भी वैल्यू बहुत आसान है। वैल्यू देखो कैसे करना है, टू सेवन फाइव यानी two hundred seventy five plus root के अंदर two zero one minus root के अंदर ट्वेंटी फाइव। अच्छा ये देखो सारे रूट्स इस एक के ऊपर एक है, तो फाइव का रूट्स मुझे पता है, मैं सबसे नीचे वाला खोलता हूँ पहले। Two zero one minus five plus two seven five root में टू जीरो वन करूँगा तो कितना आएगा, रूट के अंदर one nine six, two seven five. Okay, ये कितना होता है टू सेवन फाइव, ये होगा मेरा फोर्टीन, ये फाइव है, ऐड करके देख लो नाइन एट टू, रूट के अंदर में ये वैल्यू कितनी होती है तो पता है सेवनटीन। ओके, उम्मीद करता हूँ कि ये आपको कुछ वीडियो के सोल्यूशन समझ में आएंगे। मैंने एक बार भी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहा है, तो प्लीज़ यार चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। Thank.